कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफलहेतुर्भूः मा ते सङ्गोऽस्त्वकर्मणि। Thank you. चाहे गीता हो, गुरु ग्रंथ साहिब हो या रामचरितमानस हो, ये जितने भी पवित्र ग्रंथ हैं सिर्फ हमें एक ही मैसेज देते हैं, इंसानियत। धर्म से उठकर पहले हम इंसान हैं, इंसान है तो धर्म है।
आप जो अभिनय कर रहे हैं, अभिनय का इस्लाम में गुंजाइश नहीं है।
हाँ।
इन्होंने चूंकि कृष्ण के अवतार में आकर वो पढ़ा,
अच्छा, आपने अपनी जिंदगी में कोई पिक्चर देखी है कि नहीं जाके सिनेमा हॉल में?
अब ये तो कोई सवाल नहीं है ना ना।
क्यों नहीं है सवाल ये?
अरे इस्लाम,
मतलब बोलने के लिए फिल्मों में काम करना गलत है, अभिनय गलत है, पिक्चर देखने तो जाएंगे।
आपकी एज पंद्रह साल हो गई, यानी इस्लाम की बेसिक रूल आपको पता नहीं है।
जी।
ये साहब आपने गीता सिद्धांतिक उसूल है, सिद्धांतिक उसूल है फतवा, इस्लाम का हिस्सा है फतवा।
एक सेकंड, एक सेकंड, फतवा बेसिक है। अच्छा, ताकि दुकान चलती रहे, ताकि ताकि दाढ़ी वालों की दुकान चलती रहे।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका R NEWS चैनल में एक और वीडियो के साथ। वीडियो काफी शानदार होने वाला है, इसलिए अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, जब पंद्रह साल की मुस्लिम बच्ची ने योगी आदित्यनाथ जी के मंच से भगवद गीता के श्लोक पढ़े और वो भी श्री कृष्ण जी के वेशभूषा को पहनकर, तो इन मजहब के ठेकेदारों को इतनी ज्यादा मिर्ची लगी कि उन्होंने दसवीं में पढ़ने वाली इस पंद्रह साल की बच्ची को फतवा जारी करने की बात कही और धमकी भी दी, क्योंकि इन मौलानाओं का मानना है कि इस्लाम में अभिनय करना हराम है और इस्लाम इसकी इजाजत नहीं देता। तो इसी बात पर अंजना ओम कश्यप और पंद्रह साल की इस मुस्लिम बच्ची आलिया खान ने ऐसा क्या कह दिया कि मौलानाओं की उसी वक्त बोलती बंद हो गई। तो दोस्तों, कुल मिलाकर बात यह है कि वीडियो काफी शानदार होने वाला है, इसलिए अंत तक जरूर देखें और वीडियो पसंद आए तो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि हमारे और भी भाई इस वीडियो का आनंद उठा सके। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं मेन वीडियो।
वैसे तो आपकी आवाज इतनी अच्छी है कि मन करता है और हम सुने, लेकिन पहले समझे तो आपसे, आपको विरोध का सामना करना पड़ा और वो इसलिए कि आपने कृष्ण के लिबास को क्यों पहना?
जी।
क्या कह रहे थे वो?
थर्टी, थर्टी फर्स्ट में जब मैं मेरठ आई, तो थर्टी फर्स्ट में तो नहीं, बट फर्स्ट जनवरी जब मैं अपने स्कूल में गई, मैंने न्यूज़पेपर देखा तो उसमें फतवा जारी करने की बात कही गई थी सिर्फ न्यूज़पेपर में।
हाँ। हाँ। हाँ।
मैं डरी नहीं बेशक, बट थोड़ी सी नर्वस हो गई थी।
हाँ।
तो मौलवी साहब जी ने कहा कि हमें गाने से कोई एतराज़ नहीं है, हमें आपके जो आपने लिबास पहना हुआ था, श्री कृष्ण का था वो, तो उससे उनको ऑब्जेक्शन था, तो उन्होंने ऑब्जेक्शन किया।
हम्म। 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 आपकी वजह से सहमना पड़ रहा है रशीदी जी।
नहीं नहीं, देखिए, ना तो इस बच्ची को किसी ने ट्रोल किया, ना इस बच्ची को किसी ने बुरा कहा।
हम्म। हम्म।
एक बात आई और वो बात कहीं तक इस्लामिक रूप से सही है।
हम्म।
सवाल पढ़ने और पढ़ाने का नहीं है, सवाल वही है कि आप जो अभिनय कर रहे हैं, अभिनय का इस्लाम में गुंजाइश नहीं है।
हाँ। हाँ। अच्छा।
जैसे जो एक्टर्स हैं, जो फिल्में कर रहे हैं, इस्लाम उसको अच्छा नहीं मानता।
हाँ। हम्म। हम्म।
इन्होंने चूंकि कृष्ण के अवतार में आकर वो पढ़ा।
अच्छा, आपने अपनी जिंदगी में कोई पिक्चर देखी है कि नहीं जाके सिनेमा हॉल में?
अब ये तो कोई सवाल नहीं है।
क्यों नहीं है सवाल ये?
ना ना,
मतलब फिर तो पाखंड है ना आपका स्टैंड।
नहीं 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 नहीं, मतलब मैं कहूं कि मैंने देखी है, हम कैसे देखेंगे?
फिर तो साहब रशीदी जी आपका स्टैंड पाखंड है ना। मतलब आप कह रहे हैं कि फिल्मों में काम करना बुरा है, खुद फिल्म देखते हैं या नहीं देखते इस पर सार्वजनिक रूप से बोलने से डरते हैं।
बिल्कुल। आपको कैसे पता? अच्छा आपको कैसे, अच्छा आपको कैसे पता है कि मैंने देखी है?
मैं पूछ रही हूं सर आपसे, आप ही घबरा रहे हैं।
नहीं, ये तो सवाल नहीं है ना, ये सवाल नहीं है। ये जो आप बता रहे हैं ये क्यों बता रहे हैं?
नहीं नहीं, मतलब बोलने के लिए फिल्मों में काम करना गलत है, अभिनय गलत है, पिक्चर देखने तो जाएंगे, यही है ना स्टैंड?
इस्लाम नहीं, नहीं, हम पिक्चर नहीं देखते और पिक्चर देखने से भी मना करते हैं।
सर हम आ,
और एक चीज सुनिए, मोहम्मद साहब की एक बात बताता हूं मैं आपको।
अच्छा,
मोहम्मद साहब ने कहा है, सुनिए सुनिए सुन लीजिए, मोहम्मद साहब ने कहा है जो आदमी किसी किसी कौम का नहीं देखता, मैं भाई नहीं देखता, मैं नहीं देखता और देखने को भी मना करता हूं, देखने को भी मना करता हूं।
आप पलटिए मत, बताइए पहले पिक्चर देखते हैं कि नहीं। आप घबरा रहे हैं। रशीदी जी बता तो दीजिए, दर्शक व्याकुल हो रहे होंगे। नहीं देखते, आज तक कोई पिक्चर नहीं देखे, आज तक कोई पिक्चर नहीं देखी। आप देखते हैं कि नहीं मौलाना अंसार रजा जी?
नहीं, मैं नहीं देखता।
नहीं देखते, पिक्चर ही नहीं देखी।
मैं एक बात कहता हूं अंजना जी आपके शो में, अरे मैं क्या कह रहा हूं, पहले अब पहले मैं जब आपने पूछे मैं वही बात कह रहा हूं, मैं, मैं सुन तो लीजिए मुझे, मुझे नाज है आलिया पर, फख्र है।
इसको इजाजत है ना सर कि कृष्ण के लिबास में गीता श्लोक करे, इजाजत है कि नहीं सर? आप आप दोनों से इजाजत है कि नहीं है ना? हाँ हाँ,
और मैं एक बात, सिर्फ एक बात कहता हूं, इन्होंने जो लिबास पहना वो इनका इख्तियार था, वो अपनी जगह है, लेकिन ये जिस दिन इस्लामी, जिस मंच पर ये इन्होंने ये कृष्ण वाला लिबास पहना था, अगर इस्लामी लिबास पहन करके कहती तो एक बात अलग होती।
क्यों क्यों आप?
मैं एतराज नहीं कर रहा हूं, एक अलग देखिए एक मैसेज जाता कि एक मुसलमान बच्ची है।
अरे पंद्रह साल बेटा, आपकी उम्र कितनी है? पंद्रह साल है।
Yes ma'am.
देखिए मैं मैंने
पंद्रह साल की बच्ची को ये मत पहनो वो मत पहनो, यही तो प्रॉब्लम
नहीं गीता,
मना नहीं कर रहा हूं मैम,
है, यही तो
नहीं गीता टोपी पहन के भी पढ़ा जा सकता है,
मैंने मना नहीं कर रहा हूं मैम,
प्रॉब्लम है। क्यों फिर जो पहनी उसमें आपको
कुर्ता पजामा पहन के भी पढ़ा जा सकता है, उसके लिए
मैं मना नहीं कर रहा
क्यों
कृष्ण नहीं, कृष्ण
हूं।
ऐतराज है?
मैं मैं क्या कर रहा हूं, एक
का अवतार जरूरी नहीं है,
नहीं नहीं,
खूबसूरती उसमें पैदा हो जाती है।
कृष्ण का अवतार जरूरी नहीं है उसमें।
आप तो और भी लिख ले मौलाना अंसार रजा साहब, आप दो नाव में पैर रखना चाहते हैं
नहीं नहीं
क्यों
क्यों? उसको उसको वो कपड़े पहनने की इजाजत नहीं है क्या?
मैम? किसी की चीज को अपनाना मकसद नहीं है, उस चीज को टैलेंट दिखाना मकसद है।
और अच्छा होता क्या होता है?
इन्होंने गीता पढ़ी, बहुत अच्छा सकती थी,
मैं तो एक मैं ये सर देखिए सर, जो मैंने गीता में श्लोक पढ़े हैं सर, वो भगवान श्री कृष्ण के ही हैं।
आप इनको क्या जवाब देंगे वैसे हीरो वाली बात पे?
तो स्टेज डिमांड यही थी कि आप जो प्रेजेंट करेंगे तो आपको श्री कृष्ण की ही ड्रेस पहननी है। और जब मैंने उसमें पार्टिसिपेट किया तो मुझे उसको उसके बेशक रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे। तो मैंने एज अ कंपटीशन और एज अ कॉम्पिटिटर वो ड्रेस पहनी थी। अनदर मैंने कुछ मतलब ऐसे मजहब को बांटने के लिए हिंदू और मुसलमान।
बेटा एक बात आपने अभी बोली है, मैं आपसे पूछ रहा हूँ बहुत अदब के साथ।
जी। जी।
आपने कहा मैं फतवे को नहीं जानती, आपकी एज पंद्रह साल हो गई, यानी इस्लाम की बेसिक रूल आपको पता नहीं है, लेकिन कंपटीशन के बेसिक रूल आपको पता है, तो ये हमारे लिए अफसोस की बात है।
जी। जी। क्योंकि सर जी।
आप एक मुसलमान हैं, चूंकि कुरान की सबसे पहली जो आयत नाजिल हुई वो है इकरा, पढ़िए, यानी इतना इस्लाम हर मर्द औरत को सीखना फ़र्ज़ है जिससे हलाल और हराम की तमीज़ हो जाए।
जी। जी।
आलिया को पंद्रह साल हो गए, इसको फतवे तक का पता नहीं, उलेमा उलेमा या उलमा क्या कहना इसको बेचारी को पता नहीं है।
हम्म
तो हम ये कहना चाहते हैं बेटा आप कीजिए जो कुछ चाहे कीजिए, लेकिन इस्लाम के बेसिक उसूल भी तो सीख लीजिए।
नहीं नहीं, बेसिक उसूल में
कल को अगर आपसे कहा जाए,
नहीं नहीं सर जी
वो एक अपनी जगह है।
बेसिक उसूल फतवा नहीं
वो नहीं नहीं।
कल को अगर आपसे कहा जाए कि साहब आपने गीता, वन मिनट वन मिनट, नहीं नहीं सुने, नहीं नहीं मैं मैं नहीं मैं डरा मैं डरा प्लीज़ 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 मैं डरा, मैं
नहीं, क्या बात कर रहे हैं आप? एक सेकंड एक सेकंड, यहाँ पे देखिए सर, आज तक के स्टूडियो में तो कम से कम बच्ची को डराने की कोशिश मत कीजिए। नहीं, आप डरा रहे हैं। कौन सा फतवा बेसिक है इस्लाम का? क्या बात कर रहे हैं सर आप?
फतवा सिद्धांतिक उसूल है, सिद्धांतिक उसूल है फतवा, इस्लाम का हिस्सा है फतवा।
फतवा बेसिक है। अच्छा, ताकि दुकान चलती रहे, ताकि ताकि दाढ़ी वालों की दुकान चलती रहे। सर देखिए,
मैडम, इस्लाम का फतवा इस्लाम का हिस्सा है। क्या बात आप जी बे, अब ये कौन सी बात हो गई?
हिस्सा है ना, बेसिक थोड़ी है कि उसके बिना कुछ हो ही नहीं सकता है। क्या बात कर रहे हैं आप? धर्म का मतलब मौलाना अंसार रजा साहब, इस्लाम का मतलब फतवा है, इतना छोटा बना दिया इन्होंने।
देखिए इतना नहीं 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 सुन लीजिए सुन लीजिए।
नहीं, इस्लाम का मतलब छोटा क्या मतलब?
क्या बात कर रहे हैं
इस्लाम इस्लाम में एक चीज़ है अंजना जी, मैं बता दूं कि हमें अपने बच्चों को उतनी तालीम देना चाहिए कि ताकि वो हराम और हलाल की तमीज़ समझ लें।
फतवा इस्लाम का हिस्सा है।
इन्होंने कोई हराम काम नहीं किया, नो, ठीक है, एक लिबास दूसरे मजहब का अपनाया, वो दूसरे तरीके से भी किया जा सकता था उसको, हम उससे ऑब्जेक्शन, लेकिन मसला यह है कि आप जिस तरीके से पेश कर रहे हैं उस चीज को, उस पर थोड़ा सा आदमी को लगता है, मुझे लग रहा है अपनी चीज ज्यादा बेहतर है, अपने
और क्या? हम्म।
मोहम्मद साहब ने कहा है, बेटा सुनो
तरीके से कहा, कहा जा सकता है। मुझे याद है, एक मिनट, मुझे याद है
नहीं नहीं, अब आप, आप उनकी बात सुनिए, आप, आप उनको जवाब देना।
सुनो सुनो, नहीं नहीं मोहम्मद साहब ने कहा है, मोहम्मद साहब ए
एक सेकंड रुकिए सर, आप जवाब देना चाहेंगे उनको वो जो कह रहे हैं?
सर देखिए, मैं तो बार बार यही कह रही हूँ और अभी भी यही कहूँगी, जैसे दानिश अली साहब हैं, वो भी तो हनुमान जी का रोल अदा करते हैं, उन्होंने पूरी वेशभूषा ऐसी ही पहनी थी। फिर जी गलत है, जी गलत है, गलत है ना, बट उन पे तो फतवा जारी की बात नहीं आई, मुझ पे ही क्यों सर?
गलत है, गलत, बिल्कुल गलत है, हाँ बिल्कुल। देखो देखो बेटा, बेटा बात सुनो,
हाँ, ये सही पकड़ा है,
जी सर, नहीं सर,
मेरी
अब अब सही
नहीं
बात, मेरी बात, आप मेरी
पकड़ा है,
नहीं नहीं सर, नहीं नहीं सर, आप जी मैं आपकी बात
बात सुनिए, आप मेरी बात सुनिए,
बच्ची सही
सुनूंगी,
आप मेरी बात सुनिए,
पकड़े हैं।
जी जी मैं आपकी, जी मैं आपकी बात सुनूंगी सर।
सुनिए मेरी बात।
अब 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 चूंकि आपको लग रहा है ये बच्ची है,
देखिए फतवा आप पर नहीं आया, फतवा नहीं,
नहीं सर, मुझ पे आया है, नहीं सर मुझ
इसको डरा सकते हैं।
सुनो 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 मेरी बात सुनो।
पे आया है, नाम आया है। यस मैम, जी बिल्कुल।
हिंदुस्तान के लिए आपका जज्बा और जो, जो गीता श्लोक को याद करके दोहराने के पीछे आपकी सोच, वो बताइए।
मैम देखिए, चाहे गीता हो, गुरु ग्रंथ साहिब हो या रामचरितमानस हो, ये जितने भी पवित्र ग्रंथ हैं सिर्फ हमें एक ही मैसेज देते हैं, इंसानियत। धर्म से उठकर पहले हम इंसान हैं, इंसान है तो धर्म है, और अगर हम एक इंसान है तो इंसानियत रखते हैं, और ये सब इंसानियत का ही मैसेज देते हैं। जितने भी पवित्र ग्रंथ हैं सारे इंसानियत का ही मैसेज देते हैं।
मज़ा आया। और मैं ये जो मज़ा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं।
दोस्तों, धर्म बांटता नहीं बल्कि जोड़ता है, ऐसे लोग बहुत कहते हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जो कि ऐसा कर गुजरते हैं कि ये बात दिल में बैठ जाती है। और ऐसा ही कुछ इस पंद्रह साल की मुस्लिम बच्ची आलिया खान ने किया। जब इन्होंने योगी आदित्यनाथ जी के मन से भगवत गीता के श्लोक पढ़े तो मजहब के ठेकेदारों के कुछ लोगों को बुरा लग गया। दारुल उलूम की तरफ से फतवा तो जारी नहीं किया गया, लेकिन नाराजगी जाहिर करते हुए कहा कि कृष्ण के लिबास में आलिया खान सामने क्यों आई। दोस्तों, कृष्ण के लिबास को आलिया खान ने पहना तो मजहब के ठेकेदारों को ठेस पहुंच गई और इस पंद्रह साल की बच्ची पर मजहब के नाम पर बहुत ज्यादा जहर उगला गया और इस पंद्रह साल की बच्ची पर मजहब के नाम पर बहुत ज्यादा जहर उगलने लगे। और इन शांति दूतों का मानना है कि कृष्ण के लिबास में भगवत गीता के श्लोक पढ़ना और अभिनय करना इस्लाम के खिलाफ है, इससे इनके मजहब की तौहीन हुई है। और इन शांति दूतों का मानना है कि ऐसी चीजें करना इस बच्ची के भी हित में नहीं है और मजहब के भी हित में नहीं है। और आपको बता दूं, आलिया खान ने जब ये श्लोक पढ़े उस।
उस समय ये दसवीं क्लास में थी और ये मेरठ की रहने वाली हैं। और आपने जब वीडियो में आलिया खान को सुना तो आपको मालूम भी चल गया होगा कि आलिया खान के कैसे विचार हैं। मेरे कहने का मतलब यह है कि आलिया खान के दिल में दूसरे धर्मों को लेकर प्रेम है और इस बच्चे का ये मानना है कि ये धर्म ग्रंथ हमें जोड़ते हैं ना कि तोड़ते हैं। ऐसे में हमें इन बातों से नफरत नहीं फैलानी चाहिए, बल्कि प्यार मोहब्बत से रहना चाहिए। वहीं डिबेट में आए साजिद रशीदी का ये मानना है कि इन्होंने ये सब करके इस्लाम की तौहीन की है, क्योंकि इनके मजहब में नाचना गाना हराम है और दूसरे धर्मों का सम्मान करना भी शायद इनको नागवारा गुजरता है। इसीलिए ये मौलाना हर जगह ऐसी पुंगी बजाते रहते हैं और टीवी डिबेट्स में आकर नफरत फैलाने के अलावा कुछ भी ऐसा कार्य नहीं करते जिससे इनका मजहब प्रगति की तरफ जाए, बल्कि जो लोग अच्छा करते हैं उन्हें ये दबाने की कोशिश करते हैं। और इन्हें कहीं ना कहीं ये डर सताता रहता है कि यदि ऐसा ही चलता रहा तो आने वाले कुछ समय में इनकी दुकानें बंद होना निश्चित है। तो दोस्तों, वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है comment बॉक्स में जरूर बताएं और वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्रभाव से मिल जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, राम राम।